आज की वीडियो मैंने एक important information देने के लिए आपको बनाई है यह इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि बहुत सारे ऐसे बच्चों और बहुत सारे ऐसे experience के question मेरे पास है जिसके अंदर उन्हें ने मुझे से यह पुछा कि अगर मैंने अपने teaching diploma के साथ कोई graduation का course जैसे BBA, BCA कुछ भी कोई अगर professional या कोई graduate course किया है तो क्या वो valid होगा कि इंटरव्यू के time के हमने उसे दिखाना चाहिए या नहीं चाहिए मैंने काफी लोगों से पता किया और का दिली के इनिवर्सिटीज दिली के इंस्टिट्यूट्स हैं और जो अर्याने के इंस्टिट्यूट्स हैं मेरे काफी friends के साथ मैंने डिसकस किया और मैं अब आपको surety के साथ कह सकता हूं कि अगर आपने अपनी graduation के साथ कोई भी teaching diploma course के साथ कोई भी graduation का course किया है तो वो दोनों साथ में valid नहीं है और आपके दोनों certificates null and void हो सकते हैं तो friends यह यह बात जो मुझे पता चलिए यह मैंने दिली के institute से पता करी है हरियाना के मेरे काफ़ी सारे friends से उन से पता करी है काफी कुछ confusion राजस्थान के case में है राजस्थान में काफी सारे लोगों से बात करी तो उनका यह कहना है कि उन्होंने RTI लगाई थी और वहाँ के institute से पता करने के पाद उनको ऐसा पता चला है कि वहाँ पर teaching diploma के साथ graduation valid है तो ऐसे case में जो अगर आप राजिस्तान से हैं तो आप जरूर अपने institute से पता कर लें क्योंकि जहां तक मुझे पता है जिल्ली और हर्याना की case में और other states के case में भी किसी भी teaching diploma के साथ आपकी कोई भी graduation के degree valid नहीं होगी तो आशा है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और अपने सारे friends के साथ को शेर करें जिससे ऐसे बचे जिनको इसी से लेटेट किसी चीज़ की doubt है तो उनका ये doubt क्लियरो जाए थैंक यू भाइ फ्रहम अभिशेख से यू नेक्स ताइम